इस अब जिस जगापक हैं आपको जिस जगाई सेर करवाने वाले हैं इसका नाम है चाइना टाउन और यह इंचन पोर्ट के उपर वाक्या है अगर आप मेरे दाये तरफ देखें तो आपको इसकी में एंट्रंस यानिके मर्कजी दर्वाजा नजर आएगा यह सरफ चैना टाउन का मर्कजी दर्वाजा है और अगर आप इसकी बिल्कुल फरेंट पर देखें यानिके बैक साइड पर आपको यह इंचन सब्वेय पोब करें तो पूोचल करें उचल करेंगे दोचल करेंगे हुआ है। प्रप्रण एटीक पूसा है। लुझे! लुझे लुझे जो भी करेंगे है कर दो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो यहां पर इस चाइना टाउन में जुल्बों बर्बरियत की जो दास्तान लिखी गई उसके उपर आज हम बात करेंगे आज हम चाइना टाउन के हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे और यहां पर जो खून की होली खेली गई बाए दा कोरियन रूलर्स विद दी चाइनिस फीबल हम आपको उसके बारे में बताएंगे तो फालो मी लेट्स गो तो फ्रेंड्स ये बात है 1984 की के जब पाकिस्तान में मार्शला लगा हुआ था और एक टिक्टेटर जेनरल ज्याउल हक पाकिस्तान को रूल कर रहा था जी तो ये बात है 1984 की के जब इस टाउन की बुनियाद रखी गई जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि यहां पे एक जुल्म बरबरियत की एक दास्तान लिखी गई एक खून की होली खेली गई उसके बारे में हम बात करेंगे तो हुआ क्या ये प्लेस इंचन पोर्ट के बिल्कुल पास है तो कोरियन लोग चाइनीज लोग यहां कोरिया तिजारत की गरत से आया जाया करते थे फिर उस वक्त के कोरियन हुक्मरानों को लगा कि चाइनीज लोग कोरिया को शिप के साथ बांद कर इस पार्ट को चाइना का हिसा बनाने की कोशिश कर रहे हैं और वो शिप के साथ बांद कर इसको चाइना के साथ मिला रहे हैं तो उन्हों ने चाइनीज लोगों को मुलक से निकल जाने का कहा तो कुछ लोग जो के समझदार थे उन्हों ने अपना बोरी बीस्तरा बांदा और वो वापसी की तरफ निकल गए लेकिन एक खांदान अपनी दलेराना और बेवकूफाना जुरत का गुमान करते हुए लेकिन उसने फिर भी उनके सामने खड़ा होने का फैसला कर लिया और वो जजबा चाइनीज खांदान के लिए बहुत महंगा था और वो उस इंडियन पॉलिटीशन के बी ग्रेट जलसे का सी ग्रेट डैलोग मार बैठा इंतहाई वल्गर पॉस्टर के साथ फिर क्या था ना तो वहाँ पर पाकिस्तानी अवाम थी जो के बियानी की प्लेट पर अपना इमान बेश देते हैं और ना वहाँ पर चाइनीज अवाम थी तो फिर होना क्या था फिर हुआ वही जिसका 100% यकीन था फिर उस कोरियन हुकमरान ने यूएस चरनैल से कमांड लेते हुए उस सर फिरे दिमाग से हटे ले और अकल से पैदल चाइनीज खानदान के सरबरा समेथ पूरे के पूरे आठ लोगों को फोजी सीमेंट और मुग खानदान के आखरी चश्म चराग से रूबरू करवाऊंगा जो आज भी वहीं खड़ा है जहां 35 साल पहले उस खानदान का सरबरा खड़ा था तो आए मिलते हैं उस खानदान के आखरी चश्म चराग से तो आए मिलते हैं मिस्टर चॉंग से जी मिस्टर चॉंग तो कैसा अगर आपको स्टैचू का किरदार प्ले करते हुए लगता है मिस्टर चौंग मेरी बात को नागवार गुजरी है और उन्होंने मेरी बात का जवाब देने से खमोश रहना मुनासिब समझा आप अगर देख सकते हैं उस तरफ तो आपको पहले नमबर पर उस खानदान का वह सर्ब्रह नजर आएगा और वहाँ से सिलसला चलताए और यहां मिस्टर चौंग पे आके खतम होता है यह सिलसला तो आके चलता रहेगा और ये यहाँ पर इसी हालत में ना जाने का कितने साल मजीद खड़े रहे रहे हुए आएए चलते हैं चाइना टाउन की तरफ मजीद आएए आपको दिखाते हैं कि इस चाइना टाउन में ऐसा और क्या है लेट्स गो वीडियो के लिए मैं अपने बेस्ट फ्रेंड मिस्टर सनी यानि के अब्दुरह्मान को दावाद देता हूँ कि वो माइक संभाले और आपको आगे की वीडियो के बारे में बताएं थैंक्यू राना राशित दोस्तो आपने देखा मेरे दोस्त राना राशित ने आपको चैना टाउन की हिस्ट्री के बारे में आपको बताया यह हिस्ट्री कुगल से उठाई हुई नहीं थी यह सेल्फ के एड़ेड थी सो दोस्तो चलो देखते हैं आगे क्या है सू लेट्स को झाल झाल ये इंचन पोर्ट है आप इसको देख रहे होंगे ये अगर आप देखें ये तो ये आपको एक शिप नज़र आएगा यहांपे इनके यार्ड है कंटीनर यार्ड है बहुत बड़े बड़े ये दूसरी तरफ ये इसके अपोसिट साइड है यहां पर आप संसट भी देख सकते हैं ये अवाम यहां पर संसट देखने भी आती है अगल मुझा को मुझा एंसटनली अफ्या है कि ए बूसान जारे हैं इसके भसाफिए कोर चॉद् कि यहां रह mot बढ़ेisme ुआ बड़े आप था जूदी ने इस जाहरे हैं ना जॉब का ठिकाना है वe ठीजाए आ खाया था के काम काया है? काम काम थहीवे है? lifelong आफसे जॉब है वह भाहँ पर कंप्यूटर ठरीन्टरश से प्रिन्तर है तो बूसान के बारे में हमें अप्सिस को क doesn्क आश स्सक्ष्राइटश से है। वहां फर्वार्न में भाद रहा है वहां वहां बाद बीच्दाझ ब्हुत जाद हैं वहां बीच्जेश बहुन फर्व responds और भाद से दोंते हुखा हैं छार्वार्नrophe स्क्राइब्स लाइफ़ धा प्रेटाओं कांफ। पर पाइटर की दीदender जोब भी जनाभ करते हैं about opp history उसके उसका सड़ूर की जाहां जाब मिलती है वह पिर ना तो बें दो पर श्र मंगुैन पाकिस्तान ने मुडेफा को बोड़ है यह देखें जी नाजमा इस जहाज में अगर आप देख रहे होंगे कोपर चंग लगी है तीरों की बारिश हो रही है और यह नीचे इन्होंने वक्री अपनी पार्टी चलाई हुगी है यह देखें यह आप देख रहे होंगे कि यह जैसे कैसे जल्म किया जाता है इन लोगों पर यह पूरे के पूरे शिप इन्होंने जला दिये विसी पोर्ट का वाक्य है यह यहां की रियल स्टोरी है रियल कहानी है अध्याद志 कर्दोर अध्यादर स्टोर्ट का वाक्याद एफ जञाता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर को कर दो झाल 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 झाल